जय श्री राम। आज हम बनाने जा रहे हैं Imli style छोले। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम छोले रात में भिगो करके उनको उबाल लिया और यहाँ पर तीन प्याज लिए, तीन टमाटर, पाँच से छः हरी मिर्ची ली है। इनको मैं बारीक कट कर लूँगी। मैंने 50 ग्राम इमली ली है, इसको मैंने रात को भिगो कर रख दिया था और अब इसको इस तरीके से मैंने उबाल कर ठंडा कर लिया है। यहाँ टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची को बारीक कट करके मैंने इस तरीके से छोलों के साथ मिला दिया। और अब मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच देगी मिर्ची पाउडर डाल दिया, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर अमचूर पाउडर डाल दिया, एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा डाल दिया। और इन सभी चीज़ों के डालने के बाद मैंने यहाँ पर इमली को ठंडा होने के बाद इस तरीके से छलनी में से छान लिया है और इमली को इस तरीके से अब हम मिक्स कर लेंगे। ये छोले बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और खाने में भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। यहाँ पर अब मैंने दो से तीन हरी मिर्ची बारीक कट कर ली, हरी मिर्ची को डाल लिया और इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। जब भी आपके पास टाइम कम हो तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकती हैं। ऊपर से हरा धनिया गार्निश कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा छील करके लिया है और उसको इस तरीके से बारीक बारीक स्लाइस में काट लेंगे और ऊपर से इस तरीके से गार्निश कर लेंगे इसको भी। हम इन्हें कुलचे के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ और रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे जा कर के मुझे फॉलो ज़रूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।